रानिया थाना क्षेत्र के विभिन्न जगहों पर नक्सली बैनर लगाने व पर्चा चिपकाने वाले एक अभियुक्त को पुलिस ने गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया। पूरी खबरों में बता दें तो बीते 20 नवंबर को माओवादी द्वारा बंद का आह्वान किया गया था, जिसके पूर्व रात्रि में रानिया थाना क्षेत्र के विभिन्न जगहों पर नक्सली बैनर व पर्चा टांगा गया था, जिस घटना को लेकर रानिया थाना में मामला दर्ज किया गया था। पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर के निर्देश पर इस घटना की जांच हेतु अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी तोरपा और पुलिस निरीक्षक तोरपा के अगुवाई में एक विशेष दल का गठन किया गया। वहीं गठित दल द्वारा त्वरित कार्रवाई करते हुए बीते एक दिसंबर को तीन लोगों को गिरफ्तार करते हुए न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया था, जिसके बाद 14 दिसंबर को गुप्त सूचना मिलने के बाद उस कांड से संबंधित एक और व्यक्ति को रानिया थाना क्षेत्र से गिरफ्तार किया गया। पुलिस द्वारा पूछ जांच के क्रम में गिरफ्तार अभियुक्त ने स्वीकारा है कि उन्होंने अन्य लोगों के साथ मिलकर रानिया थाना क्षेत्र के विभिन्न जगहों पर नक्सली बैनर लगाया था और पोस्टर भी चिपकाए थे। इसके साथ ही यह भी बता दें कि गिरफ्तार अभियुक्त नामजन सुरिन, जो चाईबासा जिले के गुदड़ी थाना क्षेत्र का रहने वाला है, जो रानिया थाना क्षेत्र में अपने रिश्तेदार के यहाँ आया हुआ था, जिसकी गुप्त सूचना मिलने के बाद पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। फिलहाल गिरफ्तार अभियुक्त को न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है।